हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लेसन वन number system की एक्सरसाइजेस करेंगे। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर वन के फर्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। टू थाउजेंड, यहाँ पर नंबर लिखा है टू थाउजेंड। अब इसमें कितने टेंस हैं, तो वंस और टेंस की डिजिट छोड़ के उसके बाद जो भी नंबर बचता है उतने टेंस हम लिखते हैं। तो यहाँ पर बचा ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी टेंस हो गए। अब हम एक पार्ट और करते हैं। यहाँ पर लार्जेस्ट सिक्स डिजिट नंबर हमको लिखना है। जब कोई भी लार्जेस्ट नंबर लिखना होता है तो वो नाइन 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 में होता है, तो सिक्स टाइम्स हम नाइन लिखेंगे तो हमारा लार्जेस्ट सिक्स डिजिट नंबर बन जाएगा। इस तरह से बच्चों हम इस क्वेश्चन के बाकी के पार्ट्स भी सॉल्व कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ पर हमें एबेकस दिया हुआ है। एबेकस के नीचे हमें न्यूमरल्स लिखने हैं। तो फर्स्ट पार्ट में इनके हम बीड्स काउंट करते हैं कि कितनी कितनी बीड्स एक स्ट्रिंग में हैं। तो वंस की तरफ से स्टार्ट करते हैं, तो ये नंबर सिक्स है, उसके बाद फाइव, उसके बाद फोर, उसके बाद टू, फिर नाइन और फिर फाइव। तो इस तरह से हमारा नंबर बन गया five lakh ninety two thousand four hundred fifty six. इस तरह से हम अबेकस में स्ट्रिंग्स की बीड काउंट्स करके न्यूमरल्स को लिख सकते हैं। अब हमें यहाँ पर कुछ नंबर्स दिए हुए हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, इनके हमें नंबर नेम्स लिखने हैं। जैसे fifty eight lakh seventy two thousand six hundred fourteen, इस तरह से हम यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट अब हम देखना है ये कौन सी प्लेस पे है, जैसे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh. तो ये हो गया eighty two lakh ninety two thousand and eight hundred thirteen. तो इस तरह से हम इन न्यूमरल्स के नंबर नेम लिख सकते हैं। अब हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ पर हमें एक प्लेस वैल्यू चार्ट दिया गया है। उस प्लेस वैल्यू चार्ट में कुछ फर्स्ट पार्ट में कुछ नंबर्स दिए गए हैं, उससे हमें न्यूमरल्स लिखना है। तो इसमें हम नंबर्स लिखेंगे two comma twenty three comma forty lakh sixty one thousand और three hundred five. Twenty three crore forty lakh sixty one thousand and three hundred five.
अब हम इसके सेकंड पार्ट की तरफ चलते हैं। यहाँ पर एक न्यूमरल्स दिया हुआ है और हमें उनकी प्लेस वैल्यू चार्ट में फिल करना है। तो वंस की प्लेस पे सेवन, फिर zero one zero two four six eight, तो हमारा नंबर बन गया eight crore sixty four lakhs twenty thousand and one hundred seven. इसी तरह से हम बी पार्ट करते हैं। यहाँ पर कुछ नंबर नेम्स दिए हुए हैं, उनकी हमें प्लेस वैल्यू चार्ट में प्लेस पे लिखना है। तो सिक्स करोड़, सिक्स करोड़, तो करोड़ के नीचे six, thirty seven lakh fifty five thousand, तो फाइव थाउजेंड में तो हम यहाँ लिखेंगे जीरो फाइव टू, तो जीरो जीरो टू। इस तरह से हम नंबर्स को फिल करते हैं। अब हम एक्सरसाइज नंबर वन पॉइंट टू की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ नंबर्स की प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू के बारे में पढ़ेंगे। पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर एक प्लेस वैल्यू चार्ट है जिसका हमें फिल करना है प्लेसेस। बी पार्ट हम इसका देखते हैं। ट्वेंटी टू मिलियंस, तो ट्वेंटी टू मिलियंस, तो मिलियन के नीचे पे हम क्या लिखेंगे, zero two two. Five hundred fifteen thousand, तो थाउजेंड में फाइव हंड्रेड फिफ्टीन थाउजेंड और वन हंड्रेड फोर्टी, तो वन फोर ज़ीरो। इस तरह से हम करते हैं। एक पार्ट और करके देखते हैं। Three hundred sixty eight million, तो three hundred sixty eight million, तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी एट हम मिलियन के कॉलम में लिखेंगे। And one thousand one, thousand में वन थाउजेंड, तो ये रॉन्ग हो गया। हमें वन को क्या लिखना पड़ेगा, थाउजेंड में अगर हम लिखते हैं तो ज़ीरो ज़ीरो वन, तो अब ये वन थाउजेंड हो गया। एंड वन लिखना है तो फिर से ज़ीरो ज़ीरो वन। इस तरह से हम प्लेस वैल्यू चार्ट को फिल करते हैं। अब हमें क्वेश्चन नंबर टू में कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, इनकी हमें न्यूमरल्स लिखने हैं। जैसे eighty one thousand six hundred, तो हम कैसे लिखेंगे, eighty one thousand six hundred. Next five lakh seventy one thousand, five के बाद comma five lakh seventy one thousand three hundred six, three hundred six. इस तरह से हम इस, इन, इस टाइप के क्वेश्चंस को करते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं।
यहाँ पर जो डिजिट के नीचे अंडरलाइन किया हुआ है उस डिजिट की हमें प्लेस वैल्यू लिखनी है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में six four five two eight one three, यहाँ पर डिजिट फाइव के नीचे अंडरलाइन किया हुआ है। अब हमें उसकी प्लेस वैल्यू लिखने के लिए ये देखना होगा कि वो नंबर किस प्लेस पे है। जैसे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. Right side से हम लेफ्ट साइड की तरफ चलते हैं प्लेस वैल्यू के लिए। तो टेन थाउजेंड आया तो फाइव की प्लेस वैल्यू क्या हो गई, फिफ्टी थाउजेंड। इस तरह से हम प्लेस वैल्यू लिखते हैं। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन में वन के नीचे अंडरलाइन है तो वन की प्लेस वैल्यू हमको लिखनी है, तो हम राइट साइड से काउंट करते हैं वन, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, तो वन की प्लेस वैल्यू हो गई वन थाउजेंड। इस तरह से हमें प्लेस वैल्यू लिखनी होती है। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। यहाँ पर write the names of the period in which underline digit fall. ये किस पीरियड में आते हैं। जैसे कि फर्स्ट पार्ट में three, three eight six one, अब पहले दो तो हंड्रेड में आती हैं, वन टेंस हंड्रेड, फिर वन और टू किसमें आती हैं, थाउजेंड्स में, तो इसका पीरियड क्या हो गया, थाउजेंड पीरियड्स में आती हैं। इसी तरह से नेक्स्ट में देखते हैं, शुरू की तीन डिजिट हंड्रेड में आती हैं, फिर दो डिजिट थाउजेंड में आती हैं और फिर उसके बाद लैख में आती हैं। तो ये लैख में आ गया, ये वाला पीरियड लैख पीरियड में आ गया। तो इस तरह से हम नंबर्स को पीरियड्स में डिवाइड करते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहाँ पर हमें प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू लिखनी है अंडरलाइन डिजिट की। फर्स्ट पार्ट में हम देखते हैं तो forty five thousand six hundred seventy eight, यहाँ पर हमें फाइव के नीचे अंडरलाइन किया हुआ है तो फाइव की प्लेस वैल्यू क्या होगी, क्योंकि ये थाउजेंड की प्लेस पे है इसलिए इसकी प्लेस वैल्यू होगी फाइव थाउजेंड और फेस वैल्यू जो नंबर की खुद वैल्यू होती है वही उसकी फेस वैल्यू होती है, तो नंबर की फेस वैल्यू हो जाएगी फाइव। एक और क्वेश्चन हम करते हैं, eight two one three four, यहाँ पर एट अंडरलाइन है, तो अब हमें एट की प्लेस वैल्यू देखेंगे, ये किस प्लेस पर है, ये टेन थाउजेंड की प्लेस पर है, तो इसकी प्लेस वैल्यू हो गई एटी थाउजेंड और इसकी फेस वैल्यू क्या होगी एट, क्योंकि जो नंबर इटसेल्फ उसकी वैल्यू होती है वही उसकी फेस वैल्यू होती है। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ नंबर्स लिखे हैं, उनको एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखना है। जैसे कि फर्स्ट एग्जांपल eighty seven thousand nine hundred sixty three, तो अब हमें सबसे पहले एटी सेवन थाउजेंड है तो क्या लिखना है, एटी थाउजेंड plus seven thousand plus nine hundred plus sixty plus three. तो इस तरह से हम नंबर्स को उनकी एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कुछ शॉर्ट फॉर्म्स एक्सपेंडेड फॉर्म दी हुई हैं, उनसे हमें नंबर को शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। जैसे fifty thousand plus seven thousand plus two hundred plus twenty plus one. तो नंबर हमारा क्या हो जाएगा, हम वंस की तरफ से स्टार्ट करते हैं। वन टू, अब टू हंड्रेड है तो हंड्रेड की प्लेस पे टू, थाउजेंड की प्लेस पे सेवन और टेन थाउजेंड की प्लेस पे फाइव। तो नंबर हमारा हो गया five seven two two one, fifty seven thousand two hundred twenty one. इस तरह से हम एक्सपेंडेड फॉर्म को शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें एक साइन बनाना है ग्रेटर देन और स्मॉलर का। तो जिधर बड़ा नंबर होता है उसको हम ओपन माउथ रखते हैं और जिधर छोटा नंबर होता है उस तरफ हम नोक रखते हैं। तो एट फर्स्ट पार्ट में हम देखते हैं eight thousand five hundred thirty two और ten thousand one hundred thirty one. तो हम सबसे पहले थाउजेंड की प्लेस की डिजिट को कंपेयर करते हैं। तो एट और टेन में टेन बड़ा है तो इसलिए हम इसकी तरफ मुंह ओपन रखेंगे। एक और क्वेश्चन हम करके देखते हैं। बी पार्ट thirty four thousand two hundred eleven और दूसरा नंबर है फिफ्टी थाउजेंड ट्वेंटी वन। तो अभी थर्टी फोर और फिफ्टी में कौन सा नंबर बड़ा है, फिफ्टी, तो इसलिए हम इस तरफ ओपन माउथ रखेंगे। इस तरह से हम नंबर में छोटा और बड़ा नंबर को फाइंड कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। इसमें हमें ग्रेटेस्ट नंबर को पहचानना है। तो फर्स्ट पार्ट में इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले थाउजेंड की प्लेस को नंबर को कंपेयर करेंगे। जैसे सेवेंटी थ्री है, ये फोर्टी वन है और ये फोर्टी फाइव है। तो इन तीनों में कौन सा नंबर सबसे बड़ा है, सेवेंटी थ्री। तो अब हमारा जो ग्रेटेस्ट नंबर हो गया वो ये हो गया seventy three thousand one hundred forty three. जिसकी थाउजेंड प्लेस की डिजिट बड़ी है वही नंबर सबसे बड़ा होगा। अब हम बी पार्ट और देखते हैं। इसमें थाउजेंड की प्लेस पर क्या क्या है, सेवेंटी, सेवेंटी सेवन और सेवन। तो सेवेंटी सेवन बड़ा है तो इसलिए हमारा seventy seven thousand seven hundred seventy ये हमारा बिगेस्ट नंबर हो गया इन सब नंबर में। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना है। स्मॉलेस्ट नंबर भी सेम इसी तरह करना है, जो मैक्सिमम प्लेस वैल्यू है उसको कंपेयर करना है उसके डिजिट्स को। जैसे फर्स्ट पार्ट में थाउजेंड टेन थाउजेंड की डिजिट बड़ी है सबसे प्लेस, तो फिफ्टी टू, फिफ्टी वन और फिफ्टी टू। अभी क्या हुआ, इसमें हमें सबसे स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है तो फिफ्टी वन थाउजेंड वाला नंबर स्मॉल है, तो ये नंबर हमारा स्मॉलेस्ट हो गया fifty one thousand fifty two. अब हम इसके बी पार्ट की तरफ चलते हैं। यहाँ पर थर्टी सेवन, थर्टी सिक्स और थर्टी एट, तो इनमें सबसे छोटा कौन सा है, थर्टी सिक्स थाउजेंड वाला नंबर, तो ये हमारा स्मॉलेस्ट नंबर हो गया। इस तरह से हम बाकी के पार्ट्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर्स में करना है। तो असेंडिंग ऑर्डर्स में करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे छोटा नंबर को सबसे पहले लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे छोटा नंबर ट्वेल्व थाउजेंड है, तो ये वन सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा। उसके बाद हमें ट्वेल्व के बाद यहाँ पर नंबर ट्वेंटी टू वाला बड़ा है थाउजेंड की प्लेस पे, तो इसके बाद हमें इस नंबर को लिखना पड़ेगा नंबर टू पे। इसके बाद सिक्सटी टू वाला नंबर थर्ड नंबर पे और फोर्थ नंबर पे एट्टी सेवन वाला। तो इस तरह से हम नंबर को असेंडिंग ऑर्डर में लिख सकते हैं। एक और पार्ट करके देखते हैं। जैसे यहाँ पर forty thousand, forty nine thousand, forty four thousand, forty thousand. अब यहाँ पर दो डिजिट्स हमारी थाउजेंड के प्लेस पर सेम आ गई हैं। जब हमारा ऐसा केस होता है कि दो डिजिट सेम आ जाती है तो हम उससे पहले वाले प्लेस को देखते हैं। जैसे एट हंड्रेड, यहाँ पर भी एट हंड्रेड, अब ये भी प्लेस वैल्यू सेम हो गई। फिर हम उससे पहला नंबर देखते हैं, ये भी एट है, ये भी सेम है, तो हम लास्ट डिजिट वंस की प्लेस पे, तो यहाँ इसमें एट है, इसमें फोर है, तो फोर नंबर छोटा है इसलिए ये नंबर छोटा हो गया। तो सबसे पहले नंबर वन पे कौन सा डिजिट आएगी, फर्स्ट वन, उसके बाद ये वाली सेकंड नंबर, और फोर्टी के बाद फोर्टी फोर आता है, तो ये नंबर थर्ड पर और फोर्टी नाइन वाला डिजिट फोर्थ नंबर पर आएगा। तो इस तरह से हम इन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में लिख सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर सेवन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, इनको हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। डिसेंडिंग मतलब सबसे पहले सबसे बड़ा और उसके बाद हमें सबसे छोटे नंबर तक जाना है। तो फर्स्ट पार्ट में हम देखते हैं सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, fifty four thousand three hundred eleven. तो फर्स्ट पोजीशन पर ये नंबर को लिखेंगे। इसके बाद लिखेंगे forty four thousand eight hundred four, ये सेकंड नंबर पर। इसके बाद फोर्टी थ्री थाउजेंड वाला नंबर आएगा थर्ड नंबर पर, फिर फोर्टी वन थाउजेंड वाला फोर्थ नंबर पर, और सबसे लास्ट में थ्री डिजिट का नंबर आएगा, सबसे छोटा नंबर ये है, तो ये आएगा फिफ्थ नंबर पर। तो इस तरह से हम नंबर्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकते हैं। अब हम एक पार्ट बी पार्ट और करके देखते हैं। यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, नाइन्टी सेवन थाउजेंड, तो ये सबसे पहले, इसके बाद seventy nine thousand second number पर, इसके बाद थर्टी टू थाउजेंड ये थर्ड नंबर पर, और सबसे छोटा कौन सा है? सेवन थाउजेंड ये फोर्थ नंबर पर लिखेंगे। तो इस तरह से हम नंबर्स को बड़े से छोटे क्रम में या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकते हैं। अब हम इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सक्सेसर और प्रीडिसेसर लिखने हैं। सक्सेसर मतलब नेक्स्ट नंबर और प्रीडिसेसर मतलब बिफोर नंबर। तो फर्स्ट पार्ट हम देखते हैं, जैसे यहाँ पर नंबर लिखा है forty five thousand eight hundred thirty nine. तो सक्सेसर जब हमें लिखना होता है तो हम उसमें क्या करते हैं, प्लस वन करते हैं। अब हम थर्टी इस नंबर में वन ऐड करेंगे तो क्या नंबर हो जाएगा, forty five thousand eight hundred forty. और प्रीडिसेसर के लिए हम क्या करते हैं, एक नंबर माइनस करते हैं, तो उसके लिए क्या नंबर हो जाएगा, forty five thousand eight hundred thirty eight. इस तरह से हम इन नंबर्स के सक्सेसर और प्रीडिसेसर लिख सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर बी की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें सक्सेसर नंबर के लिए इस नंबर में जब हम वन ऐड करेंगे तो हमारा नंबर क्या हो जाएगा, सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड। और प्रीडिसेसर के लिए क्या नंबर हो जाएगा, हम वन माइनस करेंगे तो seventeen thousand seven hundred ninety eight. इस तरह से हम नंबर्स को सॉल्व कर सकते हैं। बाकी के एग्जाम्पल्स को भी हम इस तरह करके देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में हमें क्या करना है, इसमें हमें काउंट इन टेंस, हमें यहाँ पर टेंस में काउंट करना है। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। यहाँ पर फर्स्ट पार्ट में हमें इस नंबर को हमें टेंस में राउंड ऑफ करना है। तो टेंस के प्लेस का नंबर है सिक्सटी फोर। जब कोई नंबर फाइव से कम होता है, मतलब कि सिक्सटी से सिक्सटी फोर तक के नंबर सिक्सटी टेंस में आएंगे, तो नंबर हमारा हो जाएगा टू थ्री सिक्स ज़ीरो। एक और एग्जाम्पल हम देखते हैं। यहाँ पर टेंस की जगह पर क्या है, सेवन। सेवन जो होता है वो नेक्स्ट नंबर में काउंट हो जाएगा, तो हमारा क्या नंबर हो जाएगा, five zero one zero. Next question हम देखते हैं। यहाँ पर हमें नियरेस्ट हंड्रेड्स में राउंड ऑफ करना है नंबर्स को, तो हम हंड्रेड की डिजिट में देखते हैं एटी सेवन, तो ये किसके कम नियरेस्ट है, हंड्रेड के, तो हमारा क्या नंबर हो जाएगा, two thousand one hundred. Next question sixty thousand six hundred forty. अब सिक्स हंड्रेड फोर्टी जो है वो फाइव हंड्रेड से बड़ा है, तो इसलिए सिक्स हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड फोर्टी जो है वो सिक्स हंड्रेड में राउंड ऑफ होगा, सिक्सटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें हमें दिए हुए नंबर को थाउजेंड्स में राउंड ऑफ करना है। अब पहला नंबर तो थाउजेंड्स में राउंड ऑफ ही है, तो हम इसको seven thousand, seven thousand sixty seven thousand है, तो सिक्सटी सेवन किसके ज़्यादा है, नियर अबाउट है seventy thousand. Next number twenty one thousand को हम किसके राउंड ऑफ करेंगे, ट्वेंटी थाउजेंड। तो इस तरह से हम नंबर्स को राउंड ऑफ करते हैं। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें नंबर्स को रोमन नंबर्स में लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चन हमें एट लिखना है, तो हम क्या लिखेंगे, फाइव लिखेंगे, वी सिक्स सेवन एट। इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। बी पार्ट में हमें क्या लिखना है, फोर्टीन। तो फोर्टीन कैसे लिखना है, पहले टेन और फिर फोर, तो ये नंबर हमारा हो गया फोर्टीन। इसी तरह से हम बाकी के पार्ट्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलेंगे। यहाँ पर हमें कुछ रोमन नंबर्स दिए हुए हैं, इनको हमें न्यूमरल्स में लिखना है। जैसे फर्स्ट पार्ट, यहाँ पर नंबर क्या आएगा, five minus one four. B part ten minus one nine. इस तरह से हम रोमन नंबर्स को नंबर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पर हमें रॉन्ग रोमन नंबर को सर्किल करना है। जैसे फर्स्ट पार्ट में हम देखते हैं डिजिट क्या लिखी है, सेवन। अब सेवन कौन सा होता है, फाइव प्लस टू सेवन, तो ये हमारा करेक्ट हो गया। और रॉन्ग कौन सा हो गया, ये सेकंड वाला। बी पार्ट में टेन, टेन का क्या निशान होता है, एक्स, और दूसरा नंबर क्या हो गया, ये हमारा रॉन्ग हो गया। तो इस तरह से हम सही नंबर और रोमन नंबर्स को मैच कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें स्मॉलर देन और ग्रेटर देन का मार्क दिया रखना है। फर्स्ट पार्ट में नंबर क्या है, फोर, और सेकंड में सिक्स, तो फोर छोटा नंबर है तो इसलिए हमारा निशान इस तरह से बनेगा। नेक्स्ट में नंबर क्या है, इलेवन, और दूसरा नंबर है नाइन, तो नाइन छोटा है तो नाइन की तरफ हम नोक बनाकर लिखेंगे। इस तरह से हम इन पार्ट्स को सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चंस के। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पर हमें रोमन नंबर्स को ऐड करना है। ऐड करना है तो पहले उनको हमें डिजिट्स में कन्वर्ट करना होगा। जैसे थ्री प्लस टू नंबर क्या है, ये फर्स्ट रोमन नंबर का कन्वर्ट करेंगे तो थ्री, सेकंड को करेंगे तो टू, तो थ्री प्लस टू क्या होगा नंबर फाइव। तो अब हमें यहाँ पे नंबर रोमन नंबर में ही आंसर लिखेंगे फाइव, इस तरह से। नेक्स्ट में थ्री प्लस फोर तो नंबर हो गया हमारा सेवन। सेवन को कैसे लिखेंगे, फाइव सिक्स सेवन। इस तरह से हम इन क्वेश्चंस को ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। यहाँ पर हमें रोमन न्यूमरल्स दिए हुए हैं, इनकी हमें वैल्यू फाइंड करनी है।
जैसे फर्स्ट पार्ट, यहाँ पर क्या नंबर है? Fifty plus ten, sixty, sixty plus twelve, तो नंबर हमारा क्या हो गया? सेवेंटी टू। तो सेवेंटी टू को हम कैसे लिखेंगे? फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी और टू। तो ये हमारा नंबर हो गया L X X one one. अब हम बी पार्ट को देखते हैं। हमारा नंबर क्या है? Thirty nine minus nineteen. Thirty nine minus nineteen क्या होता है? ट्वेंटी। तो ट्वेंटी को हम कैसे लिखते हैं? Ten ten twenty. इस तरह से हम रोमन नंबर्स को पहले डिजिट्स में कन्वर्ट, नंबर्स में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद उनको सॉल्व करते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर हमें हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स दिए हुए हैं, जिनको हमें पहले रोमन न्यूमरल्स में चेंज करना है और उसके बाद उनको सॉल्व करने के बाद अपना आंसर रोमन न्यूमरल्स में लिखना है। जैसे फर्स्ट एग्जांपल हम करते हैं फोर हंड्रेड प्लस थर्टीन, तो इनको हमें पहले रोमन नंबर्स में चेंज करना है। जैसे फोर हंड्रेड को हम चेंज करेंगे तो क्या नंबर आएगा? फाइव हंड्रेड माइनस हंड्रेड, तो मतलब सी डी प्लस थर्टीन को अगर हम रोमन नंबर्स में लिखेंगे तो टेन प्लस थ्री, तो टेन और थ्री, और जब हम फोर हंड्रेड प्लस थर्टीन करेंगे तो फोर हंड्रेड थर्टीन हो जाएगा। तो फोर हंड्रेड थर्टीन लिखने के लिए हमें क्या लिखना है? फोर हंड्रेड थर्टीन। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब हम एक और क्वेश्चन करते हैं इसका बी पार्ट। तो यहाँ पर क्या है? फाइव हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड को हम क्या लिखते हैं? डी माइनस, अब हमें यहाँ ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को हम क्या लिखेंगे? ट्वेंटी प्लस सेवन, तो ट्वेंटी सेवन को एक्स एक्स और फाइव प्लस टू, तो इस तरह से हम ट्वेंटी सेवन लिखेंगे। तो five hundred minus twenty seven कितना होता है? फोर सेवेंटी थ्री। अब हम फोर सेवेंटी थ्री को रोमन नंबर्स में लिखेंगे, तो कैसे लिखेंगे? Four hundred plus seventy plus three. तो फोर हंड्रेड को हम क्या लिखते हैं? सी डी, सेवेंटी को फिफ्टी प्लस ट्वेंटी और थ्री को वन टू थ्री। तो इस तरह से ये फोर सेवेंटी थ्री हो गया। ये हमारा B question five hundred minus twenty seven को पहले हमने रोमन न्यूमरल्स में लिखा और उसके बाद हमारा आंसर फोर सेवेंटी थ्री को हमने फिर रोमन नंबर्स में लिखा। तो इस तरह से बच्चों हमने इस एक्सरसाइज में देखा कि किस तरह से हम हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स को रोमन नंबर्स में चेंज करते हैं और रोमन नंबर्स को हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स में चेंज करते हैं और उनके ऑपरेशंस करते हैं, मींस एडिशन सब्ट्रैक्शन वगैरह हम किस तरह से रोमन न्यूमरल्स में चेंज करते हैं।